चमशेदपूर से सटे अदितपूर में एक और हतिया अदितपूर थानच्छेतर में बेल लगाम अपराधियों ने बुद्वार की शाम एक बार फिर से एक युवक की गोली मार कर हतिया कर दी है। वहीं घटना के बाद परीजनों का रोरो कर बुरा हाल है। उधर घटना के बाद कॉलोनी वासी आक्रोशित है। कॉलोनी वासी एसपी के आने तक शव नहीं उठाने देने पर अड़े हैं। बता दें कि बीते 15 दिनों के भीतर आदित कुथाना च्छेतर में अपराधी तानव मचा रहे हैं। इस दोरान अपराधी दो-दो हत्या कर चुके हैं। जबकि दो बार गोली चालन की घटना को अंजाम दे चुके हैं। जिससे अब पुलिस की कारश्याली कड़गरे में है। कि अब गटना कब के है। अभी फोई दिर पहले मिला है। लड़का का क्या नाम है। दिवेक है। काहां रहाता है। कि घटना कैसे होगा। घटना तो अभी तो सुखिने मिला है तभी हम दोड़के आए ही। लेकिन बड़ा दुरुभाग पुन है। आज तक इतिहास में पहली घटना है जो खल्पनाप्री मिस्टर घटा है। हम कड़ी निंदा करते हैं उसका। और उस अपराधी को इतना सजा मिलना चीए। पहली घटना नहीं है। ब्राउन की घटना तो घटी है। ब्राउन की घटना तो घटी है। जमशेटपूर वासियों को मंगल बाजार के लिए अब नहीं करना होगा मंगलवार का इंतजार। क्योंकि अब मांगो के ओल्ड प्रुलिया रोड में खुल चिका है मंगला हाट। जहां आपको हर दिन मंगल बाजार के तरसपल मिलेंगे फैक्टरी माइनर रिजेक्शन ब्रांडिट कपड़े वो भी वाजिब दामों में। मांगो ओल्ड प्रुलिया रोड जेसु भवन की समीब रोलेक्स टावर के मंगला हाट में आपको मिलेंगे लड़के लड़कियों एवंग छोटे बच्चों के लिए माइनर रिजेक्शन ब्रांडिट कपड़े वो भी सिर्फ 30 रुपए, 50 रुपए, 99 रुपए, 1500 रुप का है मंगला हाट एक दम वाजिबता